पहले टो जो पाइब भाई को रूप जाओ एक मिनट पर जाओ निसा जाओ लूँ यह पर्दा भी ताल लेए ट्रोली पे सा पदी भूल जावा है इसको बैठे यह गेट लो हाँ हाँ गेट गए है पर हमारे पती देव यह जा रहे हैं हाँ बाइख निकालनेCu4 निकालने में लगे यहाँ से जब वाइख निकालने में लगे तो यहाँ से जब बाइख निकालते घृठदी दिक्कत पढदتi है तक तब अगरा रखके निकालनी पड़ती है और हम लोग बोल भी रहे थे और आप लोग भी बताईए हम कहते हैं कि अच्छे लग रहे हैं आपके कपड़े तो बस मंडे में जा रहे हैं बाद देने के लिए मतलब बाद देना होता है ना बेहन के लड़के की शादी हो या ल बाद निकला है फिर खाना पिना स्टार्ट हो जाता है फिर भात भी देना है तो इस वज़े से थोड़ा सा नाराज हो रही थी कि टाइम से पहुंचना चाहिए तो यहां अभी जो है अबनी कर रही है कॉल गेट जी हाँ अबनी अपना नया ब्रस लाई है और यह देखो ब पहरी है अब नहीं ममी में यह अब लोग कमेंट भी कर रहते हैं कि अभी घर्मी को कपड़े मत बना एक रोक है रव कवनी को तो मतलब नहीं मानी ममी ने कर वाला बन्यान अरी पहन ने मनके चलो ठीक है बिटा पहनने वैसा भी शर्दी है शाम को फिर जब थोड़ी ठंड ह यह तुबह में ठंड होती हो तो फैन पैन लेती है तो बस अभी अपने बालों में खांगी तरह बनाएं प्रवाला पिलाओ आज मैंने इसकी कोई रहसे पी आप लगों के साथ से एंगे है आने वाले व्लोग में सेव करूंगी अब आज अब आज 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 मैं वाभी ने एक दिन में छपड़ सत्ता वाड़ उए कपने जोए आज आज आपको बहुत से कपड़े करके दिखाई है और जो यह कभी आपटर की डखे रहा है यह यह भी नेल में गिनेगी देखो यह भी कपड़े मच्चा भी तो इअट इस दो कि wild lot दो यह भी नेल मेंless पॉर्ट मेरा भाइक करता हैं रहा है memils तो कोई रस्तानी कहां सुरी है कनो सहों हीरो कहां कई स्थीस सब्सक्तितनी सब्सक्राइब बात बहुत काम जो भी बात काम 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 मेरे जबांता और गुछ रदता निए अज पाई काम होगा आज थोड़ी थी थी बसकाम कहाने की तीज लेट निए गंटा लेट वूँझे बाद पूरा चीछ छाफ हो गए मैंने बच्चों खतना मेट्रपूलाओ बनाया था इसलिए यहां चाओल रखे और यह मेरा पूरा किचन क्लीन हो गया मेरा सारा काम खतम हो गया अंदर रूम तक का और मैंने है ना कुछ कपड़े कम से कम पचास प्रसपन कपड़े अमनी ने बताया भी आप लोगों को दूले हैं यह देखो टैडी वगएरा हो रहे थे और जो है धरीप आयदान वगएरा यह सब दूलती है सारा काम खतम हो गया अब बस रह गया है चाई पीने का काम चाई पी थक गी जो हमारी वहने जो है उनके लड़के की शादिया और मम्मी जो है वो जा रही है और अप लोगों की दूए की वज़े से बहुद्ध तोड़ी नॉर्मल होने लगी है तो जल्दी ही उमीद है जल्दी ही सब चीजे ठीक हो जाएंगी अगर देखो थोड़ा भी थोड़ा भी रिस्टे में सुधार होता है तो भी हम लोगों के लिए पहुत अच्छी बात है क्योंकि आप लोग बोल रहे थे कि नंदर भावी का रिस्ता सुधार आपना भी सुधार हो मैं पूर तोड़ा बरताव चेंज होने लगा है और मैं चाती हूं कि घर जो है वो ठीक हो जाए बस इससे जदे और कोई मैं बात नहीं करो नी किसी भी मुद्दे पर मैं चाय पीलूं मुझे लगी भूक और चाय की तलब को दोनों इस टाइम पेने की आज़ता मुझे बाई नो भा करते हैं यहां पर बराबर मीं है चाचा जी कहर का गड़ के घर पर जारी पता हूं कि चोंद से लग रही है कैमरे और अब मीं जो है इसको बाहर खड़ा कर रखा टूशन नहीं हुआ हूं मैं बता दू मैं क्या करने के लिए जारी फिर आप लोग बोलोगे दीदी सस्पें बना रही है सस्पेंज नहीं बनाते मैं जा रही हूं चाचा चाची के घर मसाला पीसने के लिए आज हम खाने में कुछ बनाने वाले हैं जो भी बनेगा वह बहुत इस पेसल होने वाला है तो इसलिए लेकर जा रहे हैं कि बाए अवनी अरां सपार आप अरां सब्सारे पाऊ में अलजराय और अरां सब्सक्राइब तो किसकी कट्री खिंड़ी खिंड़ी बुस्क गोगो बाए वो बेटर तरी डायरी इसमें रख्यू उसमें रखा तरह स्लेवर्स रखा देख डायरी में रखा निच्चे बैग रख है दिखा दिये से जाकर दिदी को जा इनके अनुसार करवा देगी तेरी तैयरी जा मसाला पीशने के लिए मुझे आना पड़ा चाचा चाची के घर मेरी मिक्सी जो है वो खराब होगी है उसमें कोई दिखा के लानी पड़ेगी अभी पतानी क्या हो गया उसमें जाओंगी मैं देख सोच रही हूँ एक दो दिन में जाओंगी जहां से लिए आ वहीं दिखा के लाऊंगी तो फिलाल मसाला पीशने के लिए मुझे यहां ना पड़ा फिल्वटे पर वैसे हैं मिक्सी से जादे सूख अधे पड़त पड़ता मैं तो अपना सुझाओ बतारी हूँ मुझे अच्छ लगता है वैसे सिल्वटे पर मसाला पीश के सबजी उनाना और बस मेरे पास मेन थोड़ा सा कम रहा था इस वजह से मैं बई सलवते पर नहीं पीछ पाती हूं है भी मेरे पास में दोने चीजह और यहां काईरव जो है अपने मुफा से मुफा भी लगते है रिष्टे मेन जेट्व Woo जे अ काइरव को पराठा दे रहे थे उसके मोसा खा रहे थे देखके पराठा मांगने चल ले लिया मोसा से और यह देखे मैंने मिठा कदू जो है काट लिया बस इसको अच्छे से वॉश करना है और मसाले मैं पीछ लाई हूं वह भी मैं आप लोगों को दिखा देती हूं बहुत स से निकाल लिए कड़ाई जी हाँ गैस पर कड़ाई रख देते हैं बस अभी इसको थोड़ा सा पोंच लेंगे मसाले दानी लेके जाएंगे और बहुत को क्या कैसे इसमें करेंगे अमचूर का यूज तो अमचूर जो हमने किसी डब्बे में घाला था चोटे से में छोटा सामचूर भी हमने खाला था यह भी हमने उठा दिया बट्टा एक कि माता हमको दे दो ट्राइपोड हमारा उठाला हो बाबू हमारे हाथ में समान है बस चोक लेते हैं हम इठा को इसको बोश कर लेते हैं पहले जो तक गाएं के आगे दे लिए हो गाएं के आगे दे जाओ आगे डालिया हूँ है डाल क्या हो जुल्दी से यहां का जो हमारा पाइदान है तो हम भी साइद धुला नहीं है जंदा है उदर रखा हुआ है इसको भी देखेंगे और इसको बोश करते हैं सबसे पहला काम यह है नहीं है कैम पद कर देखें लोग हो जाते हैं यह रहा मिठा कद्दू भी बोश कर लिए चाय का भवना इदर रखते हैं अब तन साफ करने हैं लाइटर में कुछ दिक्कत हो रही है इस वज़े से गैस है ना मातिक से जलानी पड़ेगा इस खराब हो गया बिट्टे आप क्या कर रहे हो काई रहो सबसे पहले हमने कड़ाई में रिषाइन डाल ईए रिइस थोड़ा सा एक्षटा लिया है आज हमने टमाटर में चोल लेती हूं समयरा कचे का उतार दे आपने उ पर का तक निकल जाता है छोटता की बोलूंगे पहले छिल्लक बोलती थी अब तो थोड़ा-थोड़ा मैं अपनी जो है बासा चेंज करने लगी हूं चीजों को बोनने का सही तरीका सीखने लगी हूं पहले बहुत फर्क पड़ता था बहुत सारी चीजे मैं अच्छे से नहीं बोल रखी है इस सारी चीजे मैंने इसमें डाल दिया उनी कह रही थी ममी मैं करूं मैंने करने बढ़े जल जाएगी तो मसालों को बहुत अच्छे से अभी प्याज लसन और ये जो मिर्चाहिन सब को चोंक को अच्छे से पका लेते हैं उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी ट चोंक में मसालों में बहुत टेश्टी लगता है मिठा कदू एकदम टेश्ट चेंज हो जाता है तो मैंने ऐसे ही किया तो मैंने रिफाइंड लिया था आप लोग घी ले सकते हो घी का तड़का बहुत ज्यादा अच्छा लगता है हो सके तो आपके पास तीन से चार लाल म जो इसका मिलब सारा जो है लुक वगएरा इसका सब चेंज हो जाता है एकदम से सबजी ऐसी लगती है जैसे फाइश्टार होटा लगी सच बता रही हूं भई मैं सच में इतना स्वादिश्ट मिर्था कद्दू बनाता बहुत अपने मुझ से क्या बताने वाली बात वही चेंज हो जाए और अवनी इतना चाहकर खाती है बहुत जादा उसको इतना स्वाद लगा बहुत वह एक रोटी खाती है जिसमें दो रोटी खाई टेस्ट के चक्कर में और यह चिनी में लाई थी कुछ घरकर रासन लाई तो यह मैंने अभी चिनी नहीं रिताई थी तो मै मैंने अमचूर कायूज किया खटाई के तोर पे और चिनी डाल दिया इसको फिर से ढख दिया मैंने मतलब कोई भी सबजी बनाओ तो उसमें लागत लगती है बहुत जादा अगर लागत से बनाए तो सच में हर सबजी है ना टेस्टी लगती है अब जल्दी में छोक दिया तो यहां अभी मैंने यह सारी चीज़े डाल दी और मैं बताओं अब नहीं गई थी टूशन में वापसी आई है क्योंकि उसकी जो दीदी है वो अपनी कोचिंग में जा रही है अभी तक घर नहीं आई थी तो इस वज़े से वो दो बारा जाएगी अभी फिलाल जो है चिन और उसके बाद यह मैंने जितने कपड़े दूलते वे सबंदा रख दिए फ्रीज पर डखने की यह पनिया और अभनी को मैंने बोला पेंट डाल के जब जाना अभी तूशन में अभनी क्या हो गया था चलो अब बिदा अच्छा लग रहा है जड़ा हो रहा बागू ज्या हमने के ड्रेस पर प्रेस कि यह नहीं और अभी थोड़ी से द्रेडिंग करनी है उसके एक हख़ा यहां तो सहसी कप्र नें है और यह तो हम सबसे ज़दा फेड़त है मेरी बेटि का यह ली बाबु जी एक मिन्यट पिलीज वन मिन्यट दोगे अम मिठा कद्डू कैसा बनाता मेरी बेटी को बहुत पसंद है और परसो की सबजीवा ला ला था तो यह भागे गई मम्मी मिठा कद्दू लेना मिठा कद्दू यह मिठा कद्दू नहीं वह तो आ जायता जायता जो परसो आया था मित भाया अध्याओं का यह मतलब वह आयते तो यह बोली कि भी आ मिठा कद्दू है कि फिर यह उदास होगी जो पूछा की नहीं और आज जैसे सब्जी वाला निकला तो मैंने का बिट्टा सब्जी वाला है मिठा कद्दू लेना पास इतनी तेज गई तो बड़गी इसे इतना ज़् सब्सक्राइब बहुत बड़ी सोकी ने चैना रोज देदो खाने में रोज खा लेगी मिठा कद्दू अब यह न अपने सकते बाद इसके एक जम अपने एक जम की तयारी कर रही है कर रही है और मैंने दो-चार समान सिंग आया है मैं काईरव के नियल्स काट रही है फिलाल थोड़ सा याद करके सुना कर तब सो गए हाँ याद करो सुना जल्दी अर्ट काई रफ जो है ना दिन में नेल्स नी काटने देता बल्कुल भी हाथ नहीं लगा सकता कोई दिन में इसके नेल्स को आप सोच्छी कि अभी सो रहा है तो भी काट जो इस तो सब काम को दूए ब पूल माने का बाल का पूल ने गुलाब का अहां तो खमल का का अधा जो गए बिट्टे सारे याद करके सुना एक कशना भी वादा क्या है तो रट्टा करने वाली बात हो जाए तो ना ने हमसे चीज़ का रट्टा माद बात है